Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो है आपका BPSC Tre 3.0 का 15 मार्च के 2nd Shift का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 15 मार्च के 2nd Shift के एग्जाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बीपीएससी एग्जाम से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो हम लोग जनरल स्टडीज़ के प्रश्न को जब वो सॉल्व करने वाले हैं, तो जनरल स्टडीज़ में जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि पटना कॉलेज जो है ये आपका कब स्थापित हुआ था। तो देखिए पटना कॉलेज की बात कर ले तो ये जो आपका वर्ष अठारह में जो इसे स्थापित किया गया था, तो ऑप्शन सी अठारह आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि इनमें से कौन वंदे मातरम समाचार पत्र के जो है संपादक थे। तो देखिए बंकिम चंद्र चटर्जी जो थे ये आपके वंदे मातरम समाचार पत्र के जो है ये आपके संपादक थे, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि ऑल इंडिया हरिजन संघ की स्थापना 1932 में जो है किसके द्वारा किया गया था। तो देखिए 1932 में ऑल इंडिया हरिजन संघ की जो स्थापना है ना ये आपके महात्मा गांधी जी के द्वारा जो है वो किया गया था, तो ऑप्शन बी महात्मा गांधी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि इनमें से कौन सी घटना जो है यह आपका सबसे पहले हुआ था, जहां पे आपका भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव दिया गया था। सेकंड आपका गवर्नर जनरल पद पर लॉर्ड वेवेल का जो है आगमन, ये जो आपका दूसरा ऑप्शन में दिया गया था। तीसरा ऑप्शन में आपका क्रिप्स मिशन का आगमन, ये जो आपका दिया गया था। तो देखिए इनमें से जो आपका सबसे पहले जो घटना हुआ था ना ये आपका क्रिप्स मिशन का आगमन हुआ था, तो ऑप्शन सी जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि इनमें से किसने यह कहते हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की हंसी उड़ाई थी कि एक बहुत ही सूक्ष्म भाग यानी अल्पसंख्यक का जो है ये प्रतिनिधित्व करता है। तो देखिए डफरिन के द्वारा जो है ये आपका हंसी उड़ाया गया था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है एक बहुत ही सूक्ष्म भाग यानी अल्पसंख्यक का जो है ये प्रतिनिधित्व करता है, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि मुजफ्फरपुर बम कांड में जो है ये किसको फांसी की सजा जो है वो दिया गया था। तो देखिए मुजफ्फरपुर बम कांड में जो है ये खुदीराम बोस को जो है वो फांसी की सजा जो है वो दिया गया था और प्रफुल्ल चाकी जो है ये आत्महत्या कर लिए थे, तो ऑप्शन सी खुदीराम बोस आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि इनमें से कौन जो है एक अहरार आंदोलन से संबंधित नहीं थे। तो देखिए अहरार आंदोलन की बात कर ले तो इसमें जो आपके मौलाना महजरुल हक ये जो आपके संबंधित थे, मौलाना जफर अली खान ये भी जो आपके संबंधित थे, लेकिन मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ये जो आपके जो है वो संबंधित नहीं थे। किस आंदोलन से? तो अहरार आंदोलन से जो ये संबंधित नहीं थे। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि 1832-33 के मध्य कोल विद्रोह का जो नेतृत्व है ना ये किसने किया था? तो देखिए 1832-33 के मध्य जो आपका कोल विद्रोह हुआ था ना उसमें बहुत सारे लोगों ने जो है इसका नेतृत्व किया था, जिसमें आपके इसमें जो ऑप्शन आपका सही होगा ना वो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। उपयुक्त में से एक से अधिक जो है वो आपका करेक्ट आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि किस वर्ष बाबू कुंवर सिंह का जो है ये देहांत हुआ था। तो देखिए बाबू कुंवर सिंह की बात कर ले तो इनका जो देहांत है ये आपका अठारह में हुआ था। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि युवा बंगाल आंदोलन का जो स्थापना का जो श्रेय है ना ये किसे दिया जाता है? तो देखिए युवा बंगाल आंदोलन की स्थापना का जो श्रेय है ना ये आपके हेनरी एंड विवियन डोराजियो को जो वो दिया जाता है। तो हेनरी विवियन डोराजियो आपका ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि किस तिथि को क्लीमेंट एटली ने यह घोषणा किया था कि जून 1948 तक ब्रिटिश जो है ये भारत को छोड़ देगा। तो देखिए आपका जो है क्लीमेंट एटली के द्वारा 20 फरवरी 1947 को जो है ये घोषणा किया गया था कि ब्रिटिश जो है ये भारत को छोड़ देगा। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि किस वर्ष जो है बिहार को बंगाल से अलग किया गया था। तो देखिए 22 मार्च 1912 को जो है बिहार और उड़ीसा को बंगाल से जो वो अलग कर दिया गया था। तो 1912 आपका कोई भी ऑप्शन में नहीं दिया गया है, इसलिए ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं जो है वो आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि निम्नलिखित में से भारत छोड़ो आंदोलन 1942 का जो है मुख्य कारण क्या था। तो देखिए भारत छोड़ो आंदोलन जो हुआ था ये आपका 1942 में हुआ था और इसका जो मुख्य कारण था ना वो क्रिप्स मिशन की असफलता था। आप देख सकते हैं सारे ऑप्शन को, लेकिन जो सबसे जो मुख्य कारण रहा था ना भारत छोड़ो आंदोलन का वो आपका क्रिप्स मिशन की असफलता रहा था। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि हिंदी भारत के संघ की राजभाषा होगी, ऐसा संविधान निर्मात्री सभा के किस समिति द्वारा जो है सितंबर उन्नीस सौ उनचास में ये जो आपका निर्णय जो है वो किया गया था। तो ये जो आपका किस समिति के द्वारा, तो ये आपका प्रारूप समिति के द्वारा जो ये आपका निर्णित कर दिया गया था। लेकिन अब देखिए आयोग इसका आंसर क्या मानता है, तो अभी इसको मानकर चलते हैं कि उपयुक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन ई को जो आप मानकर चलिए तो ऑप्शन ई जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। ऐसे मैं ये आंसर जो है ये आयोग पर ही जो है वो छोड़ता हूँ। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि निम्नलिखित में से भारतवर्ष में विधि की शून्यता का जो कौन सा पहलू जो है वो पाया जाता है। तो देखिए भारतवर्ष में विधि की शून्यता का जो आपका पहलू है ना, पहला तो ऑप्शन ए जो आपका दिया गया है ये भी आपका जो है पहलू पाया जाता है। इसके अलावा ऑप्शन सी को अगर देखें कि एक संवधि पूर्णता या आंशिक रूप से जो है ये शून्य घोषित किया जा सकता है, तो ये भी पहलू जो आपका वो सही दिया गया है, यानी ए और सी दोनों ही स्टेटमेंट आपका सही दिया गया है, इसलिए ऑप्शन डी उपयुक्त में से एक से अधिक जो है आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि निम्नलिखित में से किस समिति का जो मुख्य उद्देश्य था ना वो 1970 से पहले भारत में दल बदल की सटीक परिभाषा देना था। तो देखिए ये जो आपका चौहान समिति था ना इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो आपका उन्नीस सौ सत्तर, अ, सत्तर से पहले जो है भारत में दल बदल की सटीक परिभाषा देना था। तो चौहान समिति आपका ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि इनमें से किसने सामुदायिक, सामुदायिक कार्यक्रम को जो है एक मौन क्रांति की संज्ञा जो है वो दिया था। तो देखिए सामुदायिक, सामुदायिक कार्यक्रम को एक मौन क्रांति की जो संज्ञा है ना ये पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा जो है वो दिया गया था। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि बिहार सौर ऊर्जा सिंचाई योजना ये जो है निम्नलिखित में से किस वर्ष जो है आरंभ किया गया था। तो देखिए बिहार सौर ऊर्जा सिंचाई योजना जो है ये आपका वर्ष 2008 में जो इसे शुरू किया गया था। तो ऑप्शन ए 2008 आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि ब्रॉड गेज रेलवे लाइन की जो साइज है ना ये कितना होता है। तो देखिए ब्रॉड गेज रेलवे लाइन की जो साइज होता है ना वो आपका 1676 मिलीमीटर होता है। वहीं अगर मीटर में रहे तो 1.676 मीटर चौड़ा होता है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि भाला फेंकने वाला वह व्यक्ति कौन है जिसके पास ओलंपिक तथा वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप दोनों में जो है ये आपका खिताब है। तो देखिए ये जो आपके नीरज चोपड़ा है ना ये आपके जो ओलंपिक और वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में जो है ये भाला फेंक में जो है दोनों में जो है ये मेडल जीत चुके हैं। तो ऑप्शन बी नीरज चोपड़ा आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि भारत के नए संसद भवन को जो है देश को कब समर्पित किया गया। तो देखिए भारत के नए संसद भवन को जो है ये 28 मई 2023 को जो है देश को समर्पित कर दिया गया है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि भारत का जो चंद्रयान थ्री था ना ये चंद्रमा की सतह पर ये जो है कब उतरा था। तो देखिए चंद्रमा थ्री सॉरी चंद्रयान थ्री जो है चंद्रमा की सतह पर जो है ये 23 अगस्त 2023 को जो है वो उतरा था। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि भारत के संविधान का अनुच्छेद एक जो है ये देश को क्या बनाता है। तो देखिए भारत के संविधान के अनुच्छेद एक में आपका क्या गया है कि इंडिया यानी भारत जो है ये राज्यों का एक संघ होगा। तो ये जो आपका अनुच्छेद एक में जो आपका राज्यों का संघ के बारे में बताया गया है तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि सरकारी सूत्रों के अनुसार कोविड 19 के कारण मिड 2023 तक जो है कितने भारतीयों ने अपनी जान जो है वो गंवाई है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग आपका ये बताया गया कि कोविड 19 के कारण जो है भारत में मिड 2023 तक जो है लगभग सैंतालीस लाख लोग जो है वो जान गंवा चुके हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि भारत सरकार जो है, भारत सरकार के द्वारा आपका बताया गया कि 15 लाख लोग ही जो है कोविड नाइन्टीन की वजह से जो है जान जो है वो गंवाए हैं। तो देखिए ऑप्शन ए में आपका 15 लाख दिया गया है, लेकिन अब देखिए आयोग इसका क्या मानता है, तो मेरे अकॉर्डिंग जो इसका आंसर होना चाहिए ना वो आपका उपयुक्त में से एक से अधिक होना चाहिए, यानी ऑप्शन सॉरी यहाँ पर सैंतालीस लाख तो नहीं दिया गया, सिर्फ आपका एक जो है ऑप्शन ए ही जो है लगभग 15 लाख जो है वो दिया गया है। तो मेरे अकॉर्डिंग जो इसका आंसर होना चाहिए वो आपका ऑप्शन ई होना चाहिए, यानी उपयुक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन ई आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि भारत में जी ट्वेंटी का जो है ध्येय वाक्य क्या है। तो देखिए भारत में जी ट्वेंटी का जो ध्येय वाक्य है ना ये आपके वसुधैव कुटुंबकम है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि भारतीय मुद्रा के किस नोट के पीछे की ओर जो है मंगलयान का चित्र जो है वो मुद्रित है। तो देखिए ये जो आपका 2000 रुपये के नोट पर जो है ये आपका मंगलयान का चित्र जो था वो आपका मुद्रित था, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि भूकंप की तीव्रता का जो मापन है ना ये किस मशीन द्वारा किया जाता है। तो देखिए भूकंप की तीव्रता का जो मापन है ना ये आपके सिस्मोग्राफ के द्वारा जो है वो किया जाता है, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि वायु में जो ऑक्सीजन का प्रतिशत है ना ये कितना परसेंट होता है। तो देखिए वायु में ऑक्सीजन का जो प्रतिशत है ना ये आपका 21% होता है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि वायुमंडल के किस परत में जो है हवाई जहाज उड़ता है। तो देखिए वायुमंडल के जो ये आपके समताप मंडल होते हैं ना यहाँ पर जो आपके हवाई जहाज जो है वो उड़ते हैं, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि पर्यावरण के लिए इनमें से किससे जो है सबसे ज़्यादा खतरा है। तो देखिए जनसंख्या वृद्धि जो है ये पर्यावरण के लिए सबसे ज़्यादा जो है वो बड़ा खतरा है, तो ऑप्शन सी जनसंख्या वृद्धि आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि सहारा जो है ये किस प्रकार का रेगिस्तान है। तो देखिए सहारा की बात कर ले तो ये जो आपका एक गर्म रेगिस्तान है, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि स्वच्छ भारत मिशन ये जो है कब प्रारंभ यानी शुरू हुआ था। तो देखिए स्वच्छ भारत मिशन की बात कर ले तो ये जो आपका 2 अक्टूबर 2014 को जो है वो शुरू किया गया था, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि गंगा नदी के तट पर इनमें से कौन सा जो शहर है ना वो आपका स्थित है। तो देखिए गंगा नदी के तट पर तो आपका प्रयागराज भी है, इसके अलावा कोलकाता शहर भी जो है वो आपका स्थित है। तो बहुत सारे बच्चे जो ऑप्शन ए को लगा कर आए होंगे, तो मैं आपको बता दूं कि प्रयागराज और कोलकाता दोनों ही आपका जो है ये आपका स्थित है, तो उपयुक्त में से एक से अधिक ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत जो है वो क्या है। तो देखिए ऊर्जा का जो गैर परंपरागत स्रोत है ना, एक तो आपका भूतापीय ऊर्जा भी है और सेकंड आपका बायोगैस भी है। तो ऑप्शन डी उपयुक्त में से एक से अधिक जो है आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि जनसंख्या घट जाएगी यदि, तो देखिए जनसंख्या कब घटेगा, जब जन्म दर कम हो और मृत्यु जो वो अधिक हो तब जनसंख्या जो वो घट जाएगा। तो ऑप्शन बी जिन्होंने भी लगाया है उनका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि निम्नलिखित में से किस प्रकार के प्रदूषण से जो है पीलिया रोग जो है वो फैलता है। तो देखिए जो आपका जल प्रदूषण होता है ना, यानी जो आपके दूषित जल होते हैं ना, इससे जो आपका पीलिया रोग जो है वो फैल सकता है। तो दूषित जल ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि निम्नलिखित में से भारत में कौन सा स्थान जो है जैव विविधता हॉट स्पॉट है। तो देखिए ये जो आपका पश्चिमी घाट है ना, ये आपका जैव विविधता एक हॉट स्पॉट है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर क्वेश्चन आया था BOD यानी जैविक ऑक्सीजन की मांग की उच्च मात्रा जो है ये क्या इंगित करता है। तो देखिए BOD की उच्च मात्रा जो है किसको इंगित करता है, तो ये आपके पानी में सूक्ष्म जीवों की वजह से जो है कार्बनिक पदार्थों का उपयोग ज़्यादा हो रहा है, ये जो आपका इंगित करता है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि हेपेटाइटिस ए जो है ये किस प्रकार की बीमारी है। तो देखिए हेपेटाइटिस ए की बात कर ले तो ये जो आपका जल उत्पन्न बीमारी है, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि मल के द्वारा प्रदूषित पानी में जो मछलियों की मृत्यु होती है ना, ये किसकी कमी से जो वो आपका होता है। तो देखिए मल के द्वारा प्रदूषित पानियों में मछलियों की जो मृत्यु होता है ना, ये ऑक्सीजन की कमी से होता है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषण जनित विकार है। तो देखिए अगर प्रदूषण जनित विकार की बात कर ले तो ये जो आपका फ्लोरोसिस है, तो ऑप्शन ए जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि भारत में प्रवाल भित्तियाँ जो है ये कहाँ पाई जाती है। तो देखिए अगर प्रवाल भित्तियाँ की बात कर ले तो देखिए भारत में जो प्रवाल भित्तियाँ होती है ना, ये आपके अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह में जो है ये पाए जाते हैं। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। तो देखिए जनरल स्टडीज़ के मैंने सारे क्वेश्चन को जस्ट सॉल्व कर लिया है। इसके अलावा अगर आपको सभी क्वेश्चन का अगर चाहिए तो आपको क्या करना है कि वीडियो को जो है वो लाइक कर देना और आप कमेंट करके बताइएगा कि हाँ सर, हाँ मुझे सभी प्रश्न के जो है आंसर की चाहिए। और अगर इसी तरह बीपीएससी की पल पल की अपडेट पाना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.